नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं shrikant pratyush. आपको पता है कि ऐश्वर्या प्रकरण में राबड़ी देवी, तेज प्रताप यादव और मीसा भारती के खिलाफ मामला दर्ज हो गया है और ये बड़ा ही गंभीर मामला दर्ज हुआ है। जो सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि ए फोर नाइन्टी एट धारा लगाई गई है। ये बड़ा ही खतरनाक धारा है। जैसे शेड्यूल का कास्ट शेड्यूल ट्राइब एक्ट है, ठीक उसी तरह का ये धारा है। यानी दहेज मांगना, दहेज के लिए प्रताड़ित करना और मारपीट करना, इस तरह का आरोप लगाया गया है राबड़ी देवी पर, मीसा भारती पर और तेज प्रताप पर, ऐश्वर्या राय के जो पति हैं। तो लालू परिवार बिल्कुल मुश्किल में फंस गया है क्योंकि ये धारा नॉन बेलेबल है और बड़ा ही संगीन जुर्म माना जाता है। लेकिन लालू यादव के वकील चितरंजन प्रसाद कल सिविल कोर्ट में जमानत याचिका दायर करेंगे राबड़ी देवी, तेज प्रताप और मीसा भारती की। और अब सबकी उम्मीद टिकी हुई है कोर्ट पर कि कोर्ट उनको न्याय देगा, क्योंकि राबड़ी देवी के जो लोग हैं, समर्थक हैं, उनका साफ कहना है कि ये जो आरोप लगाया गया है, धारा ए फोर नाइन्टी एट लगाया गया है, ये बिल्कुल ठीक नहीं है। ये जानबूझकर साजिश के तहत लालू परिवार को फंसाने के लिए लगाया गया है, क्योंकि दहेज का कोई मामला ही नहीं बनता है। ऐश्वर्या से पहले ही तेज प्रताप तलाक की अर्जी दे चुके हैं, तो जब तलाक का मामला कोर्ट में चल रहा है तो फिर दहेज का मामला कैसे अब बन सकता है और दहेज कैसे कोई मांग सकता है। और चंद्रिका राय ने ऐश्वर्या राय का जो प्रकरण हुआ था कल, उनके घर पर आरोप लगाया था कि राबड़ी देवी ने मारपीट की है, घर से बाहर निकाल दिया है। तो जब एफआईआर लिखवाने के बाद चंद्रिका राय अपने घर वापस जा रहे थे ऐश्वर्या राय के साथ, तो उन्होंने जो मीडिया को बयान दिया था, उस बयान को आधार बनाकर लालू यादव और राबड़ी देवी के समर्थक कह रहे हैं कि उनके बयान से ही साफ होता है कि दहेज बिल्कुल नहीं लिया गया था, क्योंकि उन्होंने अपने बयान में कहा था कि राबड़ी देवी बार बार कहती थी कि तुम्हारे परिवार ने दहेज नहीं दिया है, कम से कम एक करोड़ की एक गाड़ी दे देते। इसका मतलब साफ है कि दहेज नहीं लिया गया है। और खुद चंद्रिका राय कह रहे थे कि वो मजाक समझते थे, तो बिल्कुल ये मजाक ही होगा। हालांकि लालू परिवार ये मानने को तैयार नहीं है कि उन्होंने मजाक में भी कोई गाड़ी की मांग की थी। उनका कहना है कि जब ये मामला कोर्ट में पहुंच चुका है, तलाक का मामला, जब तेज प्रताप पहले ही तलाक के अर्जी कोर्ट में दे चुके हैं, तो फिर दहेज मांगने और लेने की कहाँ से बात आ गई। तो उनका सीधा आरोप है कि ये झूठा मुकदमा किया गया है और झूठी गलत धाराएं लगाई गई हैं उनके खिलाफ, क्योंकि मीसा भारती पटना में है नहीं, तेज प्रताप यादव भी घर में नहीं थे, केवल राबड़ी देवी थी जब ये घटना हुई थी। और राबड़ी देवी, मीसा भारती और तेज प्रताप के अलावा दो सुरक्षाकर्मियों के खिलाफ भी मामला दर्ज कराया गया है। वो पुलिस वाले हैं, उनकी जान सांसद में फंसी हुई है। उनका कहना है कि दो बड़े परिवारों की लड़ाई में वो बेवजह पीसे जा रहे हैं। उनका कहना है कि उनकी औकात और हिम्मत कहाँ है कि लालू यादव और राबड़ी देवी की बहू को हाथ लगाएंगे। तो पुलिस वाले की जान सांसद में फंसी हुई है, लालू परिवार संकट में है। अब देखना है कि कोर्ट में क्या होता है, क्योंकि सब कुछ अब कोर्ट के हाथ में है, क्योंकि मामला दर्ज हो गया है, धाराएं लगा दी गई हैं और जो धाराएं लगाई गई हैं काफ़ी संगीन धाराएं हैं और उन धाराओं में जमानत मिलना भी मुश्किल होता है। लेकिन लालू परिवार को ये संतोष है इस बात का कि चंद्रिका राय ने जो खुद बयान दिया है उससे ये साबित होता है कि दहेज का लेन देन नहीं हुआ है और दहेज प्रताड़ना का मामला तो है ही नहीं। राबड़ी देवी के परिवार लगातार आरोप भी लगा रहा है कि हमेशा ऐश्वर्या राय ऐसे ही मौके पर इस तरह के बवाल करती हैं जब तेजस्वी या घर का पर कोई परिवार नहीं रहता है, राबड़ी देवी अकेले घर पर रहती हैं। पिछली बार भी ऐसा ही हुआ था, कोई घर पर नहीं था, तेजस्वी यादव नहीं थे और उस समय भी बवाल हुआ था। राबड़ी देवी पर घर से बाहर निकाल देने का आरोप ऐश्वर्या राय ने लगाया था। इस बार भी तेजस्वी यादव रांची में गए थे अपने पिता से मिलने और ये घटना घटी। तो उनका कहना है कि सत्रह तारीख को याचिका जो है दायर कोर्ट में तलाक की, उस पर फैसला आना है, ठीक उसके दो दिन पहले ये सब कुछ किया गया है। ये बिल्कुल योजना के तहत किया गया है परिवार को फंसाने के लिए। और सबसे बड़ी बात है कि इस बीच एक प्रत्यक्षदर्शी घटना का सामने आया है। शक्ति यादव शक्ति यादव आरजेडी के ही नेता हैं और उनका कहना है कि संजोग था कि उस समय वो राबड़ी देवी से मिलने गए थे, उनके साथ बैठे थे और अलाव ताप रहे थे, तभी ऐश्वर्या बंगले से निकली, तमतमाती हुई आई और उन्होंने अलाव से लकड़ी जो जल रहा था उसको निकाल कर इतना जोर से पटका कि राबड़ी देवी को चोट आ गई। और जब विरोध किया गया तो वो लड़ पड़ी, उन्होंने भद्दी भद्दी गालियां दी, उनको अनपढ़ जाहिल गवार कहा। तो शक्ति यादव ने कहा कि ये रूप ऐश्वर्या का उन्होंने कभी नहीं देखा था जो आज उन्होंने देखा है। उन्होंने तो यहाँ तक कहा कि राबड़ी देवी को ही उनकी कोठी में ही बंधक बना दिया गया है ऐश्वर्या के साथ रखकर। तो मामला काफ़ी संगीन हो गया है, समझ में नहीं आ रहा है कि कौन दोषी है, कौन पीड़ित है। अब जांच के बाद ही पता चलेगा, क्योंकि पुलिस ने जांच शुरू कर दी है, मामला दर्ज हो गया है। अब कोर्ट में भी मामला पहुंचने वाला है, क्योंकि अब लालू यादव की तरफ से, उनके परिवार की तरफ से वकील कल जमानत के लिए याचिका दायर करने वाले हैं। अब सबकी नज़र कोर्ट पर टिकी रहेगी कि कोर्ट क्या फैसला लेता है, क्योंकि हाई कोर्ट भी कुछ दिन बाद बंद होने वाला है। तो अगर निचली अदालत से राहत नहीं मिलती है तो हाई कोर्ट जाने का रास्ता भी बंद हो जाएगा। ऐसे में लालू परिवार पर पुलिसिया दबाव बढ़ जाएगा। आपको ये कार्यक्रम अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ इसको ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि इसमें बहुत ज़रूरी जानकारी है। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन हमारे लिए बहुत मायने रखता है।